नमस्कार दोस्तो आज की वीडियो में आप सबी चात्रों का स्वागत है तो दोस्तो आज के वीडियो में आप सबी चात्रों के लिए एक paper लेकर आयों जैसा कि यहाँ पर आप इस्क्रिन पर देख सकते हो आपको मैं बताना चाहूंगा ये part first का paper है जो की elementary computer application का paper है और ये जो paper हुआ है दोस्तो आज ही हुआ है दो जार बाइस का आज ही का ये paper है तो चलिए आज के इस वीडियो में इन सभी के जितने भी क्यूसन है यानि कि यहां पर 120 क्यूसन है और सभी के यहां पर आंचोर सहीत मैं आपको पड़कर बताने वाला हूँगी किस प्रकार से आपके क्यूसन आया है तो आप वीडियो पर एन तक बने रहना चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं वरना ये काफी लंबा हो जाएगा इसी के बाद दोस्तो यहां पर timing भी देख सकते हो दो गणटे का time है और जो maximum marks हो भी आपर माप को दिखा देता हूं 60 यहां पर maximum marks है इसी के बाद दोस्तो यहां पर जैसे नीश सलते है तो यहां पर बात करते हैं फर्स्ट क्यूसन क्या है सारे क्यूसन यहां पर में clear करने वाला हूँ एक क्यूसन तो क्यूसन है आपकाका लबी दूरी के संच्छ पर देखने को मिल जाएंगे लिंक मेंने description box में दे रखा है टेली ग्राम का इसके बाद second question है flow fee क्या है flow fee क्या है रहे मैं दित्तेक memory है cash memory है या इन में से कोई नहीं इसके बाद दोस्तों third question है पहला microprocessor जिसे 1970 में तैयार किया गया था उसका नाम है तो आप मुझे comment box में यह मुझे भी पता लगे कि आपको कितना आता है तो third option है कि Intel Pentium IBM 4004 या Intel 4004 या Sidix इसके बाद दोस्तों यहां पर देखो मैं किसी भी question का आपको answer नहीं बता रहा हूं यह सभी answer आपको telegram पर देखने को मिल जाएंगे fourth question है GBE का यह memory की है processing समता की है storage समता की है A तता B दोनों की ह यहांनी कि A और B दोनों की है इसके बाद दोस्तों यहां पर मैं कुछ कुछ questions के आपको answer ही बताने वाला हूं fifth question है register क्या है memory unit में है या control unit AM CPU में है या input unit में है या scanner में है तो register के बार में आपको बताना है sixth question है आपके लिए data processing के लिए जो chip काम याती है उसको क्या बोलते है microprocessor RAM ROM या इनमें से कोई ही नहीं यानि कि इसको बोलते है microprocessor या ROM seventh question है processing speed की गणना की जाती है system clock द्वारा microprocessor द्वारा processor द्वारा stuff watch द्वारा इसके बाद दोस्तों eighth question है कि SCSI का पूरा नाम क्या है single computer system interface या single computer signal interface या small computer system interface या इनमें से कोई इसके बाद दोस्तो ninth question है network card काम में आता है किस काम में आता है चार option ही आपर दिये गए है तो इनमें से आपको छाटना है दस्वा question है कि plotters का मुख्य उपयोग किस में किया जाता है लिखित कार्य प्रिंट करने में ए तता भी दोनों में pictures एवं graph त्यार करने में या उप्रोक्त में से कोई नहीं ए और भी ग्यारवे का answer है CTRL एक है टेस्ट कुंजी है विसेश कुंजी है करसर कुंजी है या अंकिय कुंजी है इसके बाद दोस्तों नेश्ट क्यूशन है बारवा की keyboard है इनपुट उपकरने है परदसन उपकरने है आउटपुट उपकरने है या संग्रन उपकरने है तो नेश्चाहिट क्यूशन है स्वोच संपड़ी पिरिंटर में काम आने वाली शाही को करते हैं रिबन पाउडर ट्रोनर या आइरन ओक्साइड इसके बाद नेक्स्ट कुशन है सत्रवा पर्थम पीड़े के कमपूरों में निमन में से किसका उप्योग होता है वैक्यूम टूब आई सी ट्रांजिस्टर वी एल एस आई वैक्यूम टूब इसके बाद नेक्स्ट क पावर सप्लाई या यूनिफोर्म पावर सप्लाई यूनिफोर्म पोटेंशियल सर्विस या अन्य इंट्रे एप्ट से पावर सप्लाई यूनिवर्सल पावर सप्लाई इसके बाद नेक्स्ट है बीस्वा एक एंबी में बाइट्स होते हैं एक अजार चोबीस दोसोचप कि drag double click उप्रोग सभी उप्रोग सभी double click भी होता है single click भी होता है इसके बाद next है बाईस्वा EDP का पूरा नाम क्या है electronic data program या EG data program या electronic data processing या engineering data processing यह हो सकता है बी number का confirm नहीं है आप confirm करके बता देना comment box में 23 वा है keyboard पर F1 से F12 तक की कुंजिया कहलाती है sign कुंजिया, function कुंजिया, numeric कुंजिया logical कुंजिया इसके बाद 24 वा क्यूसन है prathmik संग्रान युक्ति के रूप में परियुक्त होती है p-rom, floppy disk, cd-rom, hard disk यानि की prathmik संग्रान युक्ति के hard disk इसके बाद next question है जैसे कि याँ पर कितने question किलियर कर दिये याँ पर 25 वा क्यूसन है magnetic tape में tax की संग्या होती है 7, 9, 8, 10 आपको बताना है इसके बाद 26 वा क्यूसन है दित्यक संग्रान की तुलना में प्रात्मिक संग्रान है इसके बाद next question है 27 वा निमन में से कौन सा non impact printer है इसमें से देख सकते हो कौन सा है dash wheel, dot matrix, line matrix या इन में से कोई यानि इन में से हो सकता है dot matrix या dash wheel इसके बाद दोस्तों next है 28 वा laser printer में प्रियोग किया जाता है roaster scan, heat sensitive paper या camera lens या इन में से कोई नहीं इसके बाद next question है 29 वा computer operation की गती मापी जाती है mega heartage में, mega bytes में mega volt में, mega horse में आपको बताना है 30 वा क्यूसन है दोस्तों server को कहा जाता है fund end, connecting end, back end इन में से कोई नहीं इसके बाद next 31 वा निमन में से कौन सा सही उत्तर की जांच जांच अपने आप कर लिता है जैसे optical mark reader, magnetic tap reader optical character reader या magnetar ink character reader इसके बाद next question है 32 वा, 32 देख सकते हो processor और RAM किस पर लगे होते है display unit पर, hard disk पर या motherboard पर या उप्रोक्स अभी पर इसके बाद next question है 33 वा, 32 million cycle कहलाती है height as, mega height as clock period या उप्रोक्त में से 32 clock period इसके बाद next है 34 कूशन कौन सा binary code सरवादिक परसीत है BCD, EBC, DIC या ASCI या उप्रोक्स सभी साइद ASCI confirm आप मुझे comment box में बता दे न और सभी के क्यों answer आपको टेलिग्राम पर देखने को मिल जाएंगे link description box में दे रखा है 35 वा क्यूशन है DPI निमन में से किसका मापक है data transfer speed का संग्रान चमता का या resolution of printer का या microprocessor की speed का इसके बाद 37 वा क्यूशन है निमन में से कौन सा सबसे कम access time लेता है DVD, flow feed disk या hard disk या magnetic tape मतलब कि access में time लेता है सबसे कम लेता है hard disk इसके बाद next है 37 computer program में गलती को कहते है bug bite, bus, bumble bug बोलते हैं इसके बाद next question है 38 की 38 question जानते है क्या है निमन में से कौन सा database management system नहीं है database management system नहीं है access, net escape, navigator या fox pro या oracle इसके बाद side oracle यहाँ पर data access नहीं है इसके बाद next question है 49 करमानुसार निर्देशों का समूद जो इसका computer को vicious कार्य करने के योग के बनाता है कहलाता है software, data, hardware, information software इसके बाद next question है 40 वा निमन में से कौन सा आंत्रिक निर्देश है जो आंत्रिक निर्देश देता है वो है जैसे R.E.N. D.I.R. टाइप यह उप्रोक सभी यह आपको बताना है 41 क्यूसन है इनमें से कौन सी उच्छ स्तरिय बासा है जैसे HTML, logo, Java, machine bass machine bass इसके बाद यहां पर देख सकते हो 42 वा उच्छ सारनी का नाम जिसके द्वारा एक बूली है व्यन्जक्की तार्की सक्रियाए दरसाई जाती है फोल्स टेबल लोजिक टेबल टूथ टेबल इनमें से कोई नहीं इसके बाद नहीं से प्रोग्रामिंग से प्रोग्रामिंग से इसके बाद नहीं से असेम्बली लैंग्वेज बासा है असेम्बली बासा है मसीयन जाण्शित उचिस्तरियवासा या मसीने अनासरित इनमें से कोई नहीं इसके बाद 4500 क्यूशन है desktop की निचली बार को कहते है task bar startup, desktop, menu bar जो नीचे रहता desktop की निचली बार को कहते है task bar sorry menu bar menu bar बोलते है उसको इसके बाद 4600 क्यूशन है निमन में से कौन सा multitasking operating system है multitasking यहनि कि Linux है MS-DOS है या Unix है या Windows है multitasking Linux इसके बाद next question है 4700 Microsoft XP है hardware compiler operating system information यह है operating system इसके बाद next question है MS-DOS में file का विस्तार होता है .mx .exe doc .bmp .tx .doc इसके बाद next है 4900 क्यूशन screen saver एक bracket है hardware, cloth cover, software या virus यह एक तरह का software है इसके बाद next है 50 एक CPU द्वारा दो या अधिक प्रोग्रामों का क्रियान वियन कहलाता है multiprocessing multiprogramming multiprogramming time sharing यह इन में से कोई नहीं multiprocessing इसके बाद next है 51 क्यूशन है देखो मैं यह आपर बता रहा हूँ उन में एक दू क्यूशन गलत भी हो सकते है तो आप मुझे comment box में सही क्यूशन बता देना जो भी मैं यह आपर गलत बोल देता हूँ बाइचांस बोल सकता हूँ इसके बाद जो 51 क्यूशन है वो है निमन में से कौन सा सर्च इंजन है याहू, MSN, Rediff या उप्रोक सभी याहू या पर सर्च इंजन है इसके बाद 52 क्यूशन है जब एक पत्र विबिन विक्तियों को बेजा जाता है तो MSWARD की निमन में से कौन सी निमन में से कौन सी प्रोपर्टी का उप्योग होता है mail merge, template, spell check, mail merge इसके बाद next question है वो है, वो क्यूशन है आपका एक तरह परवा क्यूशन एक प्रोग्राम जो इस तरह बासा को मसीने बासा में बदलता है कहलाता है उस तरह बासा, operating system, editor, compiler compiler, इसके बाद चोवानवा क्यूशन है, MS Word की command जो एक file को दूसरी जगह पर copy करती है, control प्लस C, control प्लस C है इसके बाद nest question है पच्वानवा क्यूशन इसकोल लोख कुंजी है, फलन है टोगल है, नूमेरिक है, या करसन नियंद्रक है इसके बाद चापनवा क्यूशन है कौन से network में एक node के तूटने पर दूसरे सिरोप पर इसका परबाव नहीं होता रेखिक, ring, start, tree आपको बताना है सतावा क्यूशन है, कौन सा public network है जैसे ISDN है, NICTEN है या SQUIT है, या UPROQ सभी है तो आपको ये सब कुछ बताना है अठानवा क्यूशन है टेक्स्ट को इंटरनेट से निमन के द्वारा बेज़ा दाता है TCP, जैसे FTP, HTTP, HTTP, HTML इसके बाद next है TCP transfer control protocol इसके बाद 49 चास्वा उस्वारी, 49 च्यूशन है PCI निमन में से किसका प्रकार है plug and play बस browser software plug and play सायद confirm आप मुझे बताना निमन में से कौन सा site application निमन में से कौन सा उपकरान है monitor पर दिखने वाले pointer को control करता है UPS करता है mode up करता है mic करता है mouse करता है एक सटवा क्यूशन है एक web का निमन के द्वारा access किया जाता है यहू browser filter search tool browser के द्वारा बाद सटवा क्यूशन है एक operating system से क्या प्राप्त किया जाता है user interface database या short box या windows operating system से user interface किया जाता है इसी के बाद तरेश्वा क्यूशन है magnetic tape क्या है data को क्रममंद इस्टोर करता है data को यादचिक रूप से पड़ता है data को parallel store करता है उप्रोप निवेक से कोई नही 64 वा क्यूशन है MS word में shortcut कुझी shift plus F7 निमन के लिए प्रियोग की जाती case बदलने में hyperlink insert करने में grammar चेक करने में या थेसरोस करने में 65 वा क्यूशन है MS access में database window को दिखाने के लिए निमने shortcut कुझी काम भी ली जाती है F7, control plus F4, F9, F11 66 वा क्यूशन है एक network की devices दूसरे network की devices के साथ निमन के माध्यम से सब्रक करती है file server, printer server, utility server या gateway gateway के माध्यम से इसके बाद next question है 66 वा computer graphics में निमन में से कौन सा उप्योग में लाया जाता है जिसे CAD, SCAT, CAM या उप्रोक सभी computer graphics में किस उप्रोक सभी हो सकता है 68 वा क्यूशन है database को बंद करने के लिए shortcut को जी चुनिए alt plus F4, alt plus C, control plus W, control plus F4 control plus alt for F4 हो सकता है इसके बाद उन्हें तर जो क्यूशन है वो है कि निमन में से कौन से toolbar में short command मिलती है इसके बाद 70 वा क्यूशन है वर्क सीटों का संगर कहलाता है access book कहलाता है या work sheet कहलाता है access table कहलाता है या work book कहलाता है ये सभी जो क्यूशन आपको telegram पर भी देखने को मिल जाएंगे 71 वा क्यूशन है CD-ROM पर एक बार store किये हुए data को कर सकते है modify A तथा B दोनों दुबारा record इनमें से कोई नहीं A तथा B दोनों हो सकते है बहतर वा क्यूशन है एक नया प्रोग्राफ सुद करने के लिए MS Word में कौन सी कुझी दबाई जाती है down server कुझी shift plus enter enter कुझी या control plus enter इसके बाद तेतर वा क्यूशन है अंको की कौन सी परणाली को machine बासा में परदर्शित करते है decimal binary या octal या hexadecimal यानि अंको की कौन सी परणाली जिसको machine बासा में परदर्शित करते है binary हो सकता है in OCR OCR मतलब की OCR में किसी भी परकार के फोटो का उपीयों की आजा सकता है एक विशेस परकार के फोट का उपीयों की ही किया जा सकता है के वल हास से लिखे document द्वारा ही data entry की की जा सकती है एक विशेस परकार की शाही में लिखे data को ही पढ़ा जा सकता है सभी questions के answer आपको टेलिग्राम पर मिल जाएंगे लिंक डिस्क्रिप्शन बोक्स में है पिछेतरवा क्यूसन है प्राइवेट नेटवर्क एवं इंटरनेट के बीच जो सुरक्षिया गार्ड रखा जाता है उससे कहते है प्राइवेट नेटवर्क के बीच में उसको बोलता है फाइवेट इसके बाद नेक्स्ट चीतरवा वैन में कौन से हार्डवेर का उपियो होता है ब्रीज राउटर गेटवे राउटर का होता है इसके बाद ISP Standard for यानि ISP निमन का संक्सित नाम है internet service provider internet security provider internet service protocol इसके बाद internet security protocol ISP internet service protocol इसके बाद नेक्स्ट है ठेतरवा कुसर में system जो एक डारेक्टरी सरवर की तरह कार्य करता है केंदरी है P2P hybrid या स्वेच केंदरी है P2P या उप्रोग सभी इसके बाद दोस्तों जो उन्हें 80 नमबर का जो क्यूशन है वो है कलाउड कंपूटरिंग के अंतरगर्थ कलाउड में सम्मेली ते क्या होता है इस्टोरेश डिवाइसेज या सर्विसेज या नेटवर्क या उपरोग सभी सभी होते हैं कलाउड कंपूटरिंग में इसके बाद नेच्ट क्यूशन है 80 नमबर का क्यूशन है इमेल, ओनलाइन गेम, वर्चूल, डेक्स्टोप, डेटा बेस प्रोसेसिंग, इन्वेंट्री, कंट्रोल तथा सी आरेम नियुन में से किसके किये जाते हैं पास, लास, सास या उपरोग सभी या उपरोग सभी आएगा इसमें, जो 81 नमबर का क्यूशन हो है, OSI मोडल की वह लेयर, वायर, लेंस, नेटवर्क के किरियानवित होते हैं, फिजिकल लेयर, नेटवर्क लेयर, या डेटा लिंक, या ट्रांसपोर्ट लेयर, साथ इसमें नेटवर्क लेवर, लेवर हो सकत हैं, माल वेयर के हो सकते हैं, इसके बाद 13 नमबर का क्यूशन है, नेमन में से, वैकों सा, दुर्बा, वना पूर्ण सोप्ट वेयर, जिसमें स्युम की पुनावर्ती नहीं होती, जैसे वायरस हो गया, ट्रोजन हो गया, वोर्म, या इनमें से कोई नहीं, ट्रोजन हो सकता है, इसके बाद 14 नमबर क्यूशन है, वेयर तकनिक, जिसके आकर्मन करता, कन्फूजिंग सिक्वेंस संक्याओ के पैकेट डाल देता है, पिंग ओफ हूड, टियर ड्रोफ आकर्मन, या पिंग ओफ डैट, या मैल बोम, 85 नमबर क्यूशन है, ओनलाइन वुक्तान लेने के बाद यदि उत्पात का वित्रन नहीं किया जाता है, तो यह एक उदारन है, पर्चेज फ्रोड, फीसिंग, या ओनलाइन ओक्षन फ्रोड, या ओनलाइन रिटेल फ्रोड, ये ओनलाइन का हो सकता है, ये कन्फरम नहीं, कौन सा है, इसके बाद 16 नमबर का क्यूशन है, वे कौन सा कनक्षन है, जिसे दो लेन ब्रीज की तरह समझा दा सकता है, सिक्रो नियम या फूल डुप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स, या पैरिलल, पैरिलल हो सकता है, इसके बाद नेक्ष्ट है, वे नेटवर, जिसमें कोई हब नहीं है, के लिए कौन सी टोपलोजी स्रेश्ट पैरिंग, बस, इस्टार, मेस, आपको पता लगाना होगा, इसके बाद दोस्तों जो नववासी नंबर का क्यूशन है, वो है, एक विदार्ती को तीन से अधिक पुष्टेके नहीं दे सकते हैं, तो इसे कहते हैं, डेटा आइसोलेशन, डेटा इंट्री, ग्रीटी, या ड अल्गोरित्म कहलाता है, फ्लोट चार्ट कहलाता है, सूडो कोड कहलाता है, या प्रोग्राम कहलाता है, सूडो कोड भी हो सकता है, एक राणमे नंबर का क्यूशन है, कोबल बासा कून सी पीडी के कम्पूटरों से संबंदित है, पर्थम पीडी, दित्ते पीडी, तर्ते को बढ़ावा या उप्रोग सभी इसके बाद दोस्तों जो तराण में नंबर का क्यूसन है उसके बार में आपर जानते हैं वह उचिस तरी यह बासा जिसका अंक गणीत वेग्यानिक संखी की एवं इंजिनियरिंग गणाओं में उप्योग किया जाता है उसे कहते है सी जाव बेसिक या फोर्टोन इन्हीं से आपको पता लगाना है चोरण में नंबर का क्यूसन है सबसे अधिक पोर्टेबल बासा कोन सी होती है c होती है जावा होती है c++ या बैस्तिक पोर्टेबल बासा पीचानमें नंबर का Larry चेत्र जाप प्रोग्राम को एग्जिक्यूट करने टाइम सेरिंग ओपरेटिंग सिस्टम नियुन में से कौन सी पीडी के कम्पूटरों में उप्योग किये गया है पर्थम पीडी दित्तिय चतूर्त वो आपको पता लगाना है इसके बाद नेटवर कम्पूटर या लैप्टोप इसका मीनी कम्पूटर हो सकता है इसके बाद अठ्यानम नंबर का क्यूशन है गेमिंग डिवाइस गडिया कैलकुलेटर टेलिफोन आदी में से कौन सी टाइप की स्क्रीट का फिया जाता है LCD, CRT, PLASMA, LCD का किया जा सकता है निन्यानम नंबर का क्यूशन है कि प्रोसेसर का कौन सा कटक कम्पूटर सिस्टम में डेटा के परशार को नियंत्रित करता है BIU, CU, EU या ALU, 100 नंबर का क्यूशन है सुपर कम्पूटर की स्पीड को निवन से परदिशित किया जाता है Gigahertz, GE, LOFS, GIPS या Uprog सभी इसके बाद दोस्तों जो 101 नंबर का क्यूशन है वो है Application AM Operating System के द्वारा जिन कुझियों का विशेस कमांडों को संचालित करने के लिए उपियोग में लाया जाता है वे है typing कुझिया, control कुझिया, या arrow वाली कुझिया, या function कुझिया इसके बाद दोस्तों 102 नंबर का क्यूशन है एक transfer को शुरू करने के लिए जो समय किया जाता है उसे कहता है seek time rotational delay या data transfer rate या disk latency इसके बाद 103 नंबर का क्यूशन निमन में से कौन सा code पंच कार में आसानी से उपियोग किया जाता है जैसे ASCWI या access 3 या EBCDIC या BCD इसके बाद दोस्तों जो 104 नंबर का क्यूशन है वो है दोनों input मानों के गलत 0 होने पर कौन सा operator सही माना यानि एक देता है एंड और या नूर इसके बाद दोस्तों 105 नंबर क्यूशन है वह बासा जिसमें किसी translator की आउशकता नहीं होती जैसे मशीनी बासा assembly बासा या 3GL या 4GL मशीनी बासा इसके बाद दोस्तों 106 नंबर का है कि पोस्ट निमन के द्वारा परफोर्म किया जाता है उप्रेटिंग सिस्टम बायोस असेंब्लर या लिंकर बायोस के द्वारा इसके बाद 7 नंबर क्यूशन है 107 नंबर क्यूशन वह सोप्टियर जो इंटरनेट से फ्रीली यानि बीना कीमत चुकाई डाउनलोड की आजा सकता है जैसे कस्टमाइज सोप्टिवर फर्मवेर सेयर वेर या मिडल वेर इसके बाद 108 नंबर क्यूशन है वह उप्रेटिंग सिस्टम जो अनेक उप्रेटिंग सिस्टम वातावरन को एक ही कम्पूटर में एक फ्रीयार होने का इंतजार करता है कहलाता है जिसे बफरिंग या स्पूलिंग या पोलिंग या डिमे इसके बाद 110 नंबर का क्यूशन है वह कौन सी सीडूलिंग पोलोशी है जिसमे अधिक समय लेने वाली जोब को लंबे समय तक इंतजार करना पड़ता है जैसे s jf हो गय या FCFS हो गया या उप्रोक सभी हो गया 111 नंबर का क्यूशन है फ्लो चार्ट में आयात का सिंबल निमन में से किसके लिए उप्योग में लाए जाता है जिसे टर्मिनल एक्टिविटी या DECISION निरन है या INPUT OUTPUD इसके बाद 112 नंबर का क्यूशन है वह तकनिक जो संचरन से पहले डेटा को जोडती है मल्टि प्लेक्सिंग है या स्यूचिंग है या राउटिंग है या उप्रोग सभी है 113 नंबर का क्यूशन है स्यूचिंग का वह बरकार जिसमें डेटा के आकार की कोई सीमा नहीं होती वो है सरकिट है, पैकेट है, मैसेज है या उपरोग सभी है 114 नमर का क्यूशन है कौन सी टोपलोजी में सभी नोड के लिए डेटा संचरन की बराबर संभावना है रिंग में, बस में, इस्टार में या मैस में इसके बाद दोस्तों 115 नमर का क्यूशन है, वह है तकनिक जिससे हैकर अवेद रूप से दूर से किसी उपबोक ताके फोन को एकसेस कर लेता है जिसे ब्लू जेकिंग या कार विस्पर या ब्लू बगिंग या उपरोग सभी, उपरोग सभी हो सकता है इसमें 116 नमर का क्यूशन है, ब्लू टू डिवाइस लगबग ब्लैंक के कमजोर सिंगनल को संस्रीट करती है एक मिलिवाट, तीन मिलिवाट, एक दो मिलिवाट या चार मिलिवाट 117 नमर का क्यूशन है, MPEG किसे सम्मेंदीता है, ओडियो वीडियो कॉन्फरेंस या इकोमर्स से, या गैम्स या वीडियो जी, इकोमर्स हो सकता है 118 नमबर अक्यूशन है, एक हाइब्रिड कम्पूटर है, डिजिटल कम्पूटर से मिलता है, एनलो कम्पूटर से मिलता है, या डिजिटल एम, एनलो